नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज <clears throat> एक रेस्क्यू हुआ, बड़ा अनोखा सांप मिला है। खैर इससे पहले भी इसे कई बार रेस्क्यू किया है हमने, पिछले दो साल में चार बार रेस्क्यू किया। वीडियो बनाने का कोई प्लान नहीं था, लेकिन जो जिस एरिया से इसे निकाला गया वहाँ पर ऐसा बताया गया दोस्तों कि इसे धुर नाग कहा जाता है और ये काफ़ी विषैला होता है। तो थोड़ा सा मिसकंसेप्शन है, उसको दूर करने के लिए हमने ये वीडियो बनाना ज़रूरी समझा। आप देखें दोस्तों इस स्नेक को, और जो आइडेंटिफाई कर सकते हैं वो इसका नाम कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखेंगे। मैं बताता चलूँ दोस्तों आपको, ये है सिब्नोफिस सबपंक्टाटस, अंग्रेज़ी में Dumeril's black headed snake, Jordan's many toothed snake भी इसका नाम है। हिंदी में या हमारे क्षेत्र में वैसे बहुत कम दिखता है, लेकिन इसे काला मुंडी सांप ज़रूर बोलते हैं कई लोग। और ग्रामीण बहुल क्षेत्र जो है, जो आदिवासियों का इलाका है, वो लोग इसे धुर नाग के नाम से जानते हैं और ऐसा मानते हैं कि ये काफ़ी जहरीला होता है। आ, उनकी सबसे पहले मैं उस डाउट के पर आता हूं दोस्तों कि क्यों वो ऐसा कहते हैं कि ये जो है काफ़ी जहरीला होता है। दोस्तों ये डमरिल्स black headed snake है। आ, कई बार हमने थियरीज़ में बात करी है बटेसियन मिमिक्री की, तो ये मिमिक करता है slender coral snake को, जो कि काफ़ी ज़्यादा वेनमस होता है, न्यूरोटॉक्सिक वेनम होता है। उसका साइज़ भी सिमिलर होता है। मैं उसकी फ़ोटो अटैच कर रहा हूँ दोस्तों, आप देखिएगा उसको, उसकी टेल से और थोड़ा बहुत और डिफरेंसेस होते हैं, आप उससे पहचान सकते हैं उसको। उसकी टेल काफ़ी अलग होती है एक डमरिल्स black headed snake से, और उसमें वाकई में काफ़ी तेज़ न्यूरोटॉक्सिक वेनम होता है, काफ़ी ज़्यादा पोटेंट भी होता है। लेकिन साइज़ के कारण उसके जो फैंग्स हैं या जो उसके विषदंत है वो काफ़ी छोटे होते हैं और वो इंसानी स्किन को पेनिट्रेट नहीं कर सकते, कुछ एक सॉफ्ट टिश्यूज़ या सॉफ्ट स्किन साइट्स को छोड़कर। वो इंसान के लिए काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक होता है दोस्तों। ये रेयर स्पीशीज़ का तो नहीं है, लेकिन आम जीवन में इसका दिखना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि इसका कलर काफ़ी हद तक सॉइल से मैच करता है। और दूसरा दोस्तों, ये काफ़ी छोटे होते हैं, छुप कर रहना पसंद करते हैं, इसलिए ही ये आम जीवन में नहीं दिखते। तो मैं इसे दोस्तों बाहर निकालता हूँ, फिर इसे क्लोजली मॉनिटर करते हैं। तो दोस्तों अब इसे आप क्लोजली देख पा रहे हैं, इसे हाथ में आराम से ही पकड़ा गया है, कोई कहीं से किसी तरीके का प्रेशर नहीं है। हाथ में लेना दोस्तों इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा तेज़ होते हैं और बहुत तेज़ी से ये निकल जाते हैं। डाइट के बारे में बात करें तो ग्रास होपर्स जो होते हैं, जो टिड्डे कहा जाता है, टिड्डा कहा जाता है जिन्हें, उन्हें ये बड़े चाव से खाते हैं। लार्वाज जो होते हैं उन्हें खाना ये पसंद करते हैं। और तो यही इनकी डाइट होती है दोस्तों। छोटे मोटे लार्वाज खाते हैं, वीवर एंट को भी ये खाना पसंद करते हैं जो झाड़ियों में अपना घोंसला बनाते हैं। वीवर एंट जिसे आम बोलचाल में यहाँ पर चापड़ा कहा जाता है। और कुछ विशेष है नहीं दोस्तों। आइडेंटिफिकेशन अगर इसका करना हो तो इसको आइडेंटिफाई करना बड़ा आसान है। इसका सिर इसकी पहचान है, उसके बाद ब्लैक डॉट्स होते हैं जो कंटिन्यू पूरी बॉडी में होते हैं, और slender coral snake जो होता है उसका आइडेंटिफिकेशन आप उसकी टेल से कर सकते हैं और डॉट्स उसमें मौजूद नहीं होते हैं दोस्तों। काफ़ी खूबसूरत ये दिख रहा है दोस्तों। तो दोस्तों इसी तरीके की और रोचक जानकारियों के लिए आप सब्सक्राइब करिए हमारे channel snake saver team A Z N Dantewada को। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।
मैं बंद कर।